So guys welcome to weekly market analysis video जहां पर हम निफ्टी और बैंक निफ्टी का वीकली एनालिसिस करते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कि नेक्स्ट वीक मार्केट का डायरेक्शन किस तरफ हो सकता है और किस तरीके से हम उसको ट्रेड कर सकते हैं। इसके अलावा बेस्ट स्टॉक जिनको आप Monday को इंट्राडे के अंदर ट्रेड कर सकते हो और सारे ट्रेड का लॉजिक क्या है, सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो अब बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बैंक निफ्टी का मैं मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ एंड बड़े टाइम फ्रेम पर देखोगे तो यहाँ पर शार्प रिकवरी हमको देखने को मिल रही है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो ये जो लास्ट रेड कैंडल दिख रही है, एक काफ़ी अच्छे नीचे की तरफ सेलिंग आई थी, प्राइस ने इसका लो प्रीवियस कैंडल का लो ब्रेक किया था, उसके बाद फिर से प्राइस ऊपर की तरफ निकल रही है, यानी कि एक शार्प रिकवरी अभी हमको लास्ट हफ्ते में देखने को मिली। इसके अलावा देखो मेजर ट्रेंड अगर देखोगे यहाँ से टॉप लेवल से तो डेफिनेटली एक नेगेटिव priceaction ही बनाता हुआ प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है। ये तो हो गई बड़े टाइम फ्रेम की बात। चलिए अभी हम मैं लगा लेता हूँ वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट, ठीक है। वीकली टाइम फ्रेम पर देख लेते हैं किस तरीके से हम इसको ट्रेड कर रहे हैं अभी, ठीक है। वीकली टाइम फ्रेम पर भी देखोगे तो यहाँ से कंटिन्यूसली टॉप लेवल से मैं आपको काफ़ी टाइम से कवर करता आ रहा हूँ, एक नेगेटिव priceaction अभी चल रहा है, लेकिन यहाँ पर एक थोड़ा सा अच्छा सिचुएशन अभी हमको देखने को मिला है कि प्राइस ने जो प्रीवियस मेजर स्विंग लो था यहाँ पर था वो समवेयर अराउंड इस लेवल के आसपास, जिसको प्राइस ने ब्रेक नहीं किया, ठीक है। जो मेजर स्विंग लो था उसको ब्रेक नहीं किया एंड रिसेंट का जो एक स्विंग लो प्राइस ने बनाया था और यहाँ पर हमको एक पियर्सिंग एक कैंडल स्टिक पैटर्न देखने को मिला, एक बुलिश पैटर्न देखने को मिला, यहाँ से रिवर्स हुई प्राइस फिर से नीचे की तरफ आई एंड फिर से अभी एक ग्रीन कैंडल हमको बनती हुई नजर आ, आ चुकी है। यहाँ पर एक पियर्सिंग लाइन कैंडल स्टिक पैटर्न देखने को मिला और फिर से प्राइस ऊपर की तरफ निकलती हुई नजर आ रही है, ठीक है। तो इस हफ्ते की क्लोजिंग देखोगे तो ग्रीन कैंडल के साथ हुई, तो थोड़ा सा पॉजिटिव हमको यहाँ पर सिचुएशन देखने को मिल रही है। इसके अलावा बात करें तो लास्ट वीक की जो ऑलमोस्ट जहाँ से प्राइस ने गिरना स्टार्ट हुई थी उसी के आसपास क्लोजिंग दिया इस, इस हफ्ते में। तो यहाँ पर नेक्स्ट वीक में एक बड़ा मोमेंटम ऊपर की तरफ आ सकता है, एक बड़ी ग्रीन कैंडल यहाँ पर बनती हुई हमको नजर आ सकती है, ठीक है। चलिए इसको हम छोटे टाइम फ्रेम पर समझ लेते हैं। एक बार मैं इसका डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ, यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। डेली टाइम फ्रेम पर देखोगे तो एक मेजर जो सपोर्ट लेवल था एक्जैक्टली उसी के आसपास सपोर्ट लिया और यहीं से रिवर्स कर गई, यानी कि मेजर सपोर्ट लेवल को इसने ब्रेक नहीं किया था, ठीक है। अभी यहाँ पर हम बात करें तो अभी प्राइस एक इंपॉर्टेंट लेवल के पास में आ चुकी है और यहाँ पर देख सकते हो बीच में हम आपने देखा होगा यहाँ पर एक बहुत बड़ा गैप डाउन हुआ था। गैप डाउन होने के बाद देखोगे इस लेवल से कंटिन्यूसली प्राइस नीचे की तरफ आई थी, फिर से बाउंस किया, फिर से नीचे की तरफ आई और यहाँ से फिर से अगेन इसने बाउंस किया था, फिर से नीचे। इस तरीके से एक जो लेवल है मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुका है। अब ये लेवल कौन सा, ये जो लेवल है तैंतीस हज़ार तैंतीस हज़ार आठ सौ का लेवल, ठीक है। एक राउंड लेवल नंबर बता रहा हूँ, थोड़ा सा पॉइंट में बीस पच्चीस पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन मेजर जो रेजिस्टेंस लेवल है तैंतीस हज़ार आठ सौ का लेवल, ठीक है। इस लेवल को प्राइस मल्टीपल टाइम टेस्ट कर चुकी है, तो अगर ये तैंतीस हज़ार आठ सौ का लेवल ब्रेक होगा तो एक बड़ा मोमेंटम हमको Monday को देखने को मिल सकता है, उसके एक दो दिन में हमको बड़ा मोमेंटम देखने को मिल सकता है, एक बड़ा टारगेट हमारा हिट हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा बात करूँ प्राइस में रेजिस्टेंस कहाँ पर फेस करेगी प्राइस, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं एक ट्रायंगल चार्ट पैटर्न अभी बनाने की प्राइस कोशिश कर रही, तो यहाँ पर हमको एक रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है इस लेवल के आसपास, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक ऊपर से ट्रेंड लाइन को मार्क किया हूँ। अब ये जो ट्रेंड लाइन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो टू टाइम्स प्राइस इस लेवल को टेस्ट कर चुके हैं और यहीं से गिरावट हमको देखने को मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका टारगेट क्या होगा, अगर यहाँ से ब्रेकआउट पे हम बाय करेंगे टारगेट हमारा होने वाला है तैंतीस चौंतीस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास, ठीक है। चौंतीस हज़ार तीन सौ पचास एक राउंड लेवल नंबर है और यहाँ तक हमारा टारगेट हो सकता है, क्योंकि ये पूरा जो गैप पेंडिंग है ये गैप फिल हो सकता है, इसमें हमारा बड़ा पैसा हमको बनता हुआ नजर आ सकता है। इसके लिए मैं एक बार फिफ्टी मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ, यहाँ पर थोड़ा सा आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। देखो पहले आपको साइकोलॉजी समझना है कि इसमें चल क्या रहा है। देखो एक बहुत बड़ा गैप डाउन हुआ, उसके बाद प्राइस नीचे की तरफ आई। सबसे पहले प्राइस नीचे आई तो एक बायर्स अगेन अग्रेसिव है ऊपर की तरफ लेके गए, फिर से बड़े सेलर्स इसमें आए और काफ़ी ज़्यादा प्राइस को नीचे लेके गए, फिर से बायर्स आए, फिर से सेलर्स आए, फिर से बायर्स आए और फाइनली अभी प्राइस कहाँ ट्रेड करी, एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल के आसपास, यानी कि इस लेवल को प्राइस ऑलमोस्ट तीन से चार बार टेस्ट कर चुकी है, ठीक है। तो जिस प्राइस के आसपास प्राइस टाइम स्पेंड करती है उसको ब्रेक कर देती है, ठीक है। फाइनली अभी देखो प्राइस एक चौंतीस हज़ार आठ सौ के आसपास, अभी छः सौ सत्ताईस के आसपास क्लोजिंग दी थी इसने फ्राइडे को, और उसके अभी देखोगे प्राइस तो एक ब्रेकआउट हमको देखने को मिल सकता है। तो जैसे प्राइस तैंतीस हज़ार आठ सौ का लेवल क्रॉस करती है हम इसमें बाइक करेंगे, एक बड़ा मोमेंटम हमको देखने को मिल सकता है। अगर Monday को प्राइस थोड़ा सा गैप अप या फिर साइडवेज ओपन होकर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दिया, यानी कि तैंतीस हज़ार आठ सौ का लेवल क्रॉस करने के बाद हम एंट्री लेंगे, उससे पहले आपको एंट्री नहीं लेना। पाँच मिनट की कैंडल इसके ऊपर अगर क्लोजिंग हो जाती है तैंतीस आठ सौ के ऊपर तो हम इसमें बाय कर सकते हैं। उसके पीछे का रीज़न है कि यहाँ पे तैंतीस आठ सौ के ऊपर मैक्सिमम लोगों का स्टॉप लॉस है, यहाँ पर बड़ी पार्टी का स्टॉप लॉस यहीं पर होगा, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट लेवल है। एंड यहाँ पर सबसे बड़ा स्टॉप लॉस होगा, तो जैसे ही प्राइस इसको क्रॉस करेगी तो सारे लोग, सब लोगों का अपना स्टॉप लॉस हिट होगा और वो लोग अपना लॉस या प्रॉफिट जो भी बुक करेंगे, जिसकी वजह से एक बड़ा मोमेंटम ऊपर की तरफ आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ से हम एंट्री ले सकते हैं तैंतीस आठ सौ के आसपास Monday को, अगर प्राइस साइडवेज या फिर थोड़ा गैप अप होती चलेगा। एंड यहाँ पर अगर बहुत बड़ा गैप डाउन हो जाएगी तो हम Monday को इग्नोर करेंगे। अगर बहुत बड़ा गैप डाउन हो जाता है प्राइस तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ पॉइंट अगर नीचे की तरफ ओपन होती है तो फिर इसको ऊपर करने में, ऊपर जाने में थोड़ा ट्रैवल करने में टाइम लग सकता है, ठीक है। तो फिर उसके बाद नेक्स्ट डे हम ट्राई कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल आपको देखना है कि थोड़ा सा गैप अप या साइडवेज होते हैं हम इसको बाइक के लिए प्लान करेंगे। आठ सौ का लेवल क्रॉस करते ही टारगेट हमारा चौंतीस, मैक्सिमम जो हमारा टारगेट होगा वो होगा चौंतीस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास, क्योंकि वहाँ पर रजिस्टेंस लेवल एक तो ट्रेंड लाइन का रजिस्टेंस है, उसके बाद ये ऊपर में देख सकते हो हॉरिजॉन्टल लाइन का रजिस्टेंस है, ठीक है। तो ये लेवल्स मैं आपको दे चुका हूँ किसके लिए, बैंक निफ्टी के लिए। अगर सेल के बात करूँ तो अभी सेल के लिए आपको इमीडिएटली प्लान नहीं करना, लेकिन जब तक कि प्राइस इस लेवल को क्रॉस नहीं करेगी चौंतीस हज़ार तीन सौ, चौंतीस हज़ार चार सौ, ठीक है, चौंतीस हज़ार चार सौ साठ का लेवल जब तक प्राइस क्रॉस नहीं करेगी तब तक हम इसको सेल के लिए प्लान नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए अब हम देख लेते हैं बैंक निफ्टी को देख लेते हैं। सबसे पहले इसका मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ। निफ्टी पर बड़े टाइम फ्रेम पर देख लेते हैं क्या चल रहा है। बड़े टाइम फ्रेम पर देखोगे डेफिनेटली हमको एक नेगेटिव सिनेरियो ही देखने को मिल रहा है, कंटिन्यूसली प्राइस रेड कैंडल्स ही बनाती जा रही है, ठीक है। एंड इसके अलावा अब हम बात कर लेते हैं वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। यहाँ पर अगर सिंपली priceaction को आप थोड़ा सा समझोगे तो ये थोड़ा सा हमको ज़्यादा नेगेटिव देखने को मिला है as compare to bank Nifty, क्योंकि बैंक निफ्टी में थोड़ा सा पॉजिटिव साइन था। यहाँ पर भी टॉप लेवल से देखोगे प्राइस एक कंटिन्यूसली लो लॉस बनाती जा रही है और यहाँ पर फाइनली एक लेवल को इसने ब्रेक किया, ठीक है। कौन सा लेवल था, वो लेवल था समवेयर अराउंड यहाँ पर, ठीक है। मैं एक जोन क्रिएट कर लेता हूँ।
ये जो लेवल आप देख रहे हो एक सपोर्ट एरिया था, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया था, इसको इसने ब्रेक किया था, ठीक है। सबसे पहले आ, मैं थोड़ा सा इसको सेट यहाँ पर सेट कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो जोन मैंने क्रिएट किया है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके पीछे का रीज़न है कि यहाँ पर देख सकते हो पहले ये दो बार प्राइस इसको टेस्ट कर चुकी थी, सपोर्ट हुआ था, फिर नीचे की तरफ ब्रेकडाउन हुआ, एक बड़ी रेड कैंडल के साथ नीचे क्लोजिंग दी, और अभी जो हम देखेंगे तो एक इनसाइड कैंडल हमको बनती हुई नजर आई, ठीक है। ये जो बड़ी रेड कैंडल है इसी के अंदर पूरी ये कैंडल बनी, यानी कि एक बुलिश हरामी कैंडलस्टिक पैटर्न तो हमको बुलिश हरामी कैंडलस्टिक पैटर्न देखने को मिला है, ठीक है। तो अगर अपसाइड ब्रेकआउट होगा तो एक बड़ा मोमेंटम आ सकता है, या फिर नेक्स्ट हफ्ते में एक बड़ी गिरावट भी इसमें देखने को मिल सकती है। चलिए इसके लिए मैं डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ। एंड डेली टाइम फ्रेम पर देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एरिया है, पूरा ये क्रूशियल एरिया होने वाला है, एक इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस है, ठीक है। यहाँ पर राउंड लेवल नंबर की बात करूँ तो 15,800 का एक राउंड लेवल नंबर है, 15,800 से लगाकर 15,850 या फिर 900 तक का, ठीक है। ये एक पूरा एरिया है, एक एरिया के अंदर इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस लेवल है। अगर 15,800 से 900 का लेवल अगर ये प्राइस क्रॉस कर देती है, ये जो पूरा ये जो इसका हाई है रिसेंट का एक मैं हाई लगा मार्क कर देता हूँ यहाँ पर, जो लास्ट यहाँ पर जो गैप डाउन हुई थी उससे पहले का उसके बाद का जो हाई था प्राइस उसको अभी तक प्राइस ब्रेक नहीं कर पाई है, ठीक है। यानी कि 15,886 का लेवल है, ठीक है। तो हम राउंड लेवल नंबर क्या ले रहे हैं, 900 का लेवल, ठीक है। 15,900 का लेवल अगर क्रॉस करेगी प्राइस तो एक बड़ा मोमेंटम ऊपर की तरफ आएगा। यहाँ पर 800 से लगाकर 900, ये 100 पॉइंट का इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस एरिया, एक एक रजिस्टेंस जोन है। यहाँ पर हो क्या सकता है आपको थोड़ा सा समझना है। देखो यहाँ से प्राइस एक बार नीचे आई थी, फिर नीचे आई थी, उसके बाद देखो फिर से बाउंस किया था, फिर से नीचे ब्रेकडाउन हुआ, यहाँ पर रीटेस्ट करके फिर से नीचे की तरफ आ सकती है। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। अगर Monday को यहाँ पर बड़ी रेड कैंडल बनती है तो उसके बाद हमको कंटिन्यूसली ये डाउन ट्रेंड को कंटिन्यू कर सकता है। लेकिन अगर Monday को एक ग्रीन कैंडल बन जाती है, बैंक निफ्टी में भी ब्रेकआउट होता है और इसमें भी अगर ब्रेकआउट हो जाता है तो हमारे लिए काफ़ी अच्छा हो जाएगा और फिर हम इसमें बाई के लिए प्लान कर सकते हैं। तो Monday को थोड़ा आपको देखना होगा इसके अंदर किस तरीके का डायरेक्शन है। बहुत बड़ा गैप डाउन हो रहा है तो हमको समझ जाएंगे कि ऑलरेडी सेलिंग प्रेशर है, ठीक है। बहुत बड़ा गैप अप हो जाएगा तो या फिर साइडवेज होकर अगर रेड ग्रीन कैंडल बनाती है तो हम इसको बाई के लिए प्लान करेंगे, ठीक है। चलिए एक बार फिफ्टी मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ, वहाँ पर थोड़ा सा अच्छे से हम समझ लेते हैं, ठीक है। अभी रिसेंट का इसमें priceaction हम इसमें भी देखेंगे तो क्या हो रहा है, चल रहा है। यहाँ पर देखो एक बार बहुत बड़ा गैप डाउन हुआ, फिर यहाँ पर देख सकते हो इस लेवल को तीन बार प्राइस ने टेस्ट किया था, उसके बाद ट्रिपल टॉप लगाने के बाद एक बड़ा सेलअप आया, फिर से प्राइस ने थोड़ा बहुत यहाँ पर वेट किया, वेट करने के बाद फिर से देख सकते हो प्राइस ने एक बाउंस किया, फिर से प्राइस नीचे आई, बाउंस किया, फिर से नीचे, एंड इसी इसी को देखेंगे तो हम प्राइस एक रजिस्टेंस लेवल के आसपास वेट करी, ठीक है। तो अगर ये ब्रेकआउट होगा तो हम एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है, लेकिन आपको समझना है यहाँ से काफ़ी अच्छा ऑलमोस्ट देख सकते हो अभी सात सौ के आसपास क्लोजिंग दी है एंड हमारा जो ब्रेकआउट लेवल है वो नौ सौ के आसपास है, दो सौ पॉइंट अभी ऑलरेडी हमारे पास यहाँ पर पेंडिंग पड़े हैं, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा एक पूरा एरिया कौन सा रजिस्टेंस एरिया आठ सौ हो गया, नौ सौ हो गया, ये सारे रजिस्टेंस एरिया। तो यहाँ पर हो सकता है अगर priceaction बनाकर नीचे की तरफ आ रही तो हम इसको सेल के लिए प्लान करेंगे, लेकिन priceaction बनाकर ऊपर की तरफ निकल रहा है तो हम इसको बाई के लिए प्लान कर सकते हैं, ठीक है। अभी रिसेंटली हम बात करें तो जैसे इसका डे हाई ब्रेक होता है, ठीक है, अगर लास्ट कैंडल का डे हाई ब्रेक होता है हम इसको बाई के लिए एक बार प्लान कर सकते हैं, क्योंकि अपने रजिस्टेंस लेवल के आसपास ये ट्रेड कर रही है, तो इसको अगर ब्रेक करेंगे तो एक मोमेंटम तो आ सकता है, ठीक है। हम शॉर्ट कहाँ पर करेंगे, शॉर्ट के लिए कंफर्मेशन ट्रेड होगा, पंद्रह हज़ार छः सौ के नीचे, ठीक है, पंद्रह हज़ार छः सौ बीस या फिर छः सौ पच्चीस के नीचे जैसी प्राइस निकलेगी हम इसको इमीडिएटली शॉर्ट के लिए प्लान कर सकते हैं। उसके बाद कंटिन्यूसली प्राइस जो है डाउन ट्रेंड को कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि अपने रेजिस्टेंस लेवल को ऑलमोस्ट हिट कर रही है, ठीक है। यहाँ पर तो ये लेवल दे चुका हूँ, डे का हाई ब्रेक होगा बाय करेंगे, डे का लो ब्रेक होगा हम सेल के लिए प्लान करेंगे, ठीक है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं स्टॉक की, दो से तीन स्टॉक हम देख लेते हैं। एक पहला स्टॉक है रिलायंस इंडस्ट्रीज, ठीक है। इसको अगर देखेंगे छोटे टाइम फ्रेम पर फिफ्टी मिनट टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर देखोगे तो कंटिन्यूसली एक नेगेटिव चैनल के अंदर चल रही है, जहां पर देख सकते हो प्राइस इस तरीके से चल रही है। और प्राइस अभी देखोगे जब भी प्राइस इस रेजिस्टेंस लेवल को हिट करती है, ऊपर वाली ट्रेंड लाइन को हिट करती है, हमेशा हमको एक बड़ा सेलअप देखने को मिलता है। और अभी प्राइस देखें तो प्राइस ने नीचे से काफ़ी अच्छी तेजी होती हुई नजर आई है और प्राइस अपने एक रेजिस्टेंस लेवल के आसपास आती हुई नजर आ रही है, ठीक है। तो Monday को हो सकता है थोड़ा सा गैप अप हो जाए और अगर Monday को मार्केट नेगेटिव रहता है तो हम इसमें सेल के लिए प्लान करेंगे, या फिर इस रेजिस्टेंस लेवल के आसपास हमको सेल के लिए कोई भी सिग्नल मिलेगा तो कुछ टाइम बाद भी मिलता है तब भी हम इसको शॉर्ट के लिए प्लान करेंगे, ठीक है। बाय के लिए अभी अग्रेसिव प्लान नहीं करता, अगर इसमें ब्रेकआउट होगा तो भी हम बाय के लिए प्लान करेंगे, अभी बाय के लिए प्लान नहीं करेंगे। इमीडिएटली अगर फर्स्ट टाइम अगर इसमें सेल के लिए मिल रहा है तो आपके लिए ज़्यादा कन्विक्शन होगा, क्योंकि मेजर ट्रेंड अभी इसका नेगेटिव चल रहा है, ठीक है। सेल के लिए मिलेगा तो यहाँ तक टारगेट आपका नीचे तक हो सकता है, स्टॉप लॉस इसी ये जो जोन मैंने रेड जोन बनाया इसके हाई के ऊपर आपका स्टॉप लॉस हो सकता है। तो यहाँ पर आपका थोड़ा आपको समझना होगा, कुछ टाइम बाद आपको ट्रेड मिलेगा, इमीडिएटली ट्रेड नहीं मिलेगा। इस जोन के आसपास कहीं पर भी यानी कि 2520, 2500, 2500 से 2510 से लगाकर 2520 के आसपास कोई भी आपको रे, रेड सिग्नल देखने को मिलता है, कोई बड़ी रेड कैंडल मिलती है तो उसके बाद हम सेल के लिए इसमें थोड़ा सा प्लान कर सकते हैं। आपको थोड़ा सा समझ के इसमें ट्रेड करना होगा, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं, इसमें सिंपल होगा ट्रेड करना आईटीसी। आईटीसी के अंदर 50 मिनट टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर देखोगे रिसेंटली हमको एक बड़ा ब्रेकआउट यहाँ पर इस लेवल के आसपास देखने को मिला था, तब भी मैंने आपको ये ट्रेड दिया था, उसके बाद बड़ा मोमेंटम हुआ और फिलहाल अभी प्राइस में बात करूँ तो एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर हमको देखने को मिल रहा है, तो इसमें हम बाई के लिए इजीली प्लान कर सकते हैं। Monday को अगर मार्केट पॉजिटिव रहता है तो हम इसमें जो बाई के लिए जो ब्रेकआउट लेवल है वो मैं आपको बता देता हूँ, दो सौ सत्तासठ या फिर दो सौ सत्तासठ पॉइंट पचास या फिर दो सौ अड़सठ का लेवल, ठीक है। दो सौ सत्तासठ पॉइंट पचास का लेवल जैसे प्राइस क्रॉस करेगी हम इसको बाई के लिए प्लान करेंगे। टारगेट आपका दो सौ सत्तर पॉइंट पचास के आसपास होना चाहिए, यानी कि तीन रुपये के आसपास आपका टारगेट हो रहा है, तो यानी कि एक से डेढ़ रुपये का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए, इससे बड़ा स्टॉप लॉस नहीं होगा, ठीक है। लास्ट स्टॉक देख लेते हैं विप्रो। विप्रो को अगर यहाँ पर देखोगे 50 मिनट टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर तो अभी एक ट्रायंगल चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन यहाँ पर चल रहा है, ठीक है। अभी फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं हुआ, ये चल रहा है, ठीक है। तो Monday को अगर मार्केट साइडवेज इसके अंदर ओपन होता है, वो कुछ टाइम वेट करने के बाद या तो अपसाइड ब्रेकआउट लेता है तो हम बाई के लिए प्लान करेंगे, डाउन साइड ब्रेकआउट लेगा तो सेल के लिए प्लान करेंगे, ठीक है। स्टॉप लॉस आपका कितना हो सकता है, मैक्सिमम पाँच रुपये के आसपास आपका स्टॉप लॉस हो सकता है। उसके बाद वन टू टू टारगेट के लिए प्लान करेंगे। आपको थोड़ा सा वेट करना है, जहाँ पर ब्रेकआउट हो और मार्केट मार्केट का देखना है कि मार्केट अगर पॉजिटिव है तो हम बाई के लिए प्लान करेंगे, मार्केट नेगेटिव है तो हम सेल के लिए प्लान करेंगे। उसके बाद स्टॉक को देखना है, अगर मार्केट पॉजिटिव हो और इसमें अपसाइड ब्रेकआउट हो रहा है बाई करेंगे, मार्केट नेगेटिव हो और इसमें डाउन साइड ब्रेकआउट हो रहा है हम सेल करेंगे, ठीक है। सिंपली आपको चीज़ें समझ में आएगी। टारगेट आपका वन इस टू रहना चाहिए, मैक्सिमम स्टॉप लॉस आपका पाँच रुपये के आसपास होना चाहिए। I hope कि सारी चीज़ें आपको समझ में आई होगी किस तरीके से प्लान करना है एंड एनालिसिस आपको समझ में आया। चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि बेल आइकन और बेल आइकन को हिट कर लेना ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसको नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है। इसके अलावा मैं बहुत सारी अभी चीज़ें आपके लिए प्लान कर रहा हूँ, बहुत सारे मैंने आपके लिए अभी ऑलरेडी एक प्लेलिस्ट चलाई हुई है, अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगा जाके देखें। जैसे मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर अगर प्लेलिस्ट के अंदर जाओगे चैनल के ऊपर तो मैंने अभी कैंडल स्टिक की प्लेलिस्ट चालू की जिसमें ऑलरेडी 11 वीडियोस में अपलोड कर चुका हूँ। इस, इस सीरीज के अंदर बेसिक से एडवांस में सिखा रहा हूँ, तो जाके एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।